हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर सुमन गुप्ता, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ, और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग मेरे से comment box में अपने सवाल डालकर सवाल पूछते हैं और आपने मेरे channel को सब्सक्राइब किया हुआ है। हमारा जो उद्देश्य है वीडियो बनाने का वह है कि हम आपको आपकी हेल्थ के बारे में अवेयर कर सकें और आपको सही जानकारी दे सकें। आपने मेरे से एक सवाल पूछा है कि अगर एमटी पिल खाने के बाद उसका असर ना आए, ब्लीडिंग ना हो, तो क्या हम दोबारा दूसरी किट ले सकते हैं? एक पेशेंट का उदाहरण देकर मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप क्या कर सकते हैं। अभी कुछ दिन पहले ही मेरे पास एक पेशेंट आई थी, उनको डेट पर पीरियड नहीं आया था और चार दिन ऊपर हो गए थे, तो उन्होंने pregnancy test किया तो उनका pregnancy test positive आया, तो उन्होंने स्वयं ही केमिस्ट से लेकर एमटी पिल की गोलियां ले ली और उसके बाद जब उन्हें ब्लीडिंग नहीं हुई तो वह मेरे पास आई। तो मैंने जब उनका ultrasound किया तो मुझे उसमें कोई भी प्रेगनेंसी दिखाई नहीं दे रही थी, लेकिन जब मैंने यूरिन pregnancy test किया तो वह पॉजिटिव आ रहा था। तो मैंने उनसे कहा कि हो सकता है कि या तो आपको एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो, या आपकी प्रेगनेंसी आई हो उसका मिसकैरेज हो गया हो, या फिर आपको प्रेगनेंसी आने वाली है और आपका डिलेड कंसेप्शन हुआ है और हो सकता है कि इस प्रेगनेंसी में ग्रोथ थोड़े दिनों बाद आए। तो आपको मुझे मॉनिटर करना पड़ेगा इन तीनों चीज़ों को देखने के लिए। तो पेशेंट को जब हमने सीरम बीटा एचसीजी टेस्ट भेजा, जो कि एक ब्लड टेस्ट होता है, अगर हमारा यूरिन pregnancy test positive आ रहा है और ultrasound में प्रेगनेंसी नहीं दिखाई दे रही है, तो हम सीरम बीटा एचसीजी से पता करते हैं कि प्रेगनेंसी का स्टेटस क्या है, ताकि हम डिफ्रेंशिएट कर सकें कि यह एक्टोपिक प्रेगनेंसी है या मिसकैरेज हो गया है या फिर अभी प्रेगनेंसी ग्रो करने वाली है। जब हमने उनका सीरम बीटा एचसीजी टेस्ट भेजा, उसमें जो सीरम बीटा एचसीजी की रिपोर्ट थी वह 175 मिली इंटरनेशनल यूनिट पर एमएल आ रही थी। तो मैंने उनको बताया कि अभी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा और तीन दिन बाद आपका सीरम बीटा एचसीजी दोबारा से रिपीट करना पड़ेगा। यानी कि बहत्तर घंटे बाद हमने जब उनका दोबारा से सीरम बीटा एचसीजी भेजा तो उसकी जो यूनिट थी वह साढ़े तीन सौ इंटरनेशनल यूनिट पर एमएल के करीब आ रही थी। तो इसका मतलब था कि प्रेगनेंसी तो है और ग्रो भी कर रही है। उस दिन भी मैंने उनका ultrasound किया, लेकिन मुझे प्रेगनेंसी कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी, लेकिन एक्टोपिक के भी कोई साइंस नहीं थे। तो I was happy कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी तो नहीं है। और उनका दोबारा से जब सीरम बीटा एचसीजी भेजा गया तो वह साढ़े सात सौ मिली इंटरनेशनल यूनिट से ऊपर आ रहा था। जब आपका सीरम बीटा एचसीजी टेस्ट 2000 मिली इंटरनेशनल यूनिट पर एमएल से ज़्यादा आने लगे तो प्रेगनेंसी आपकी कंफर्म रूप से ultrasound में दिखाई देनी चाहिए।
तो जब 10 दिन बाद उनका serum beta HCG test repeat किया गया तो वह लेवल साढ़े तीन हज़ार मिली इंटरनेशनल यूनिट पर एमएल आ रहा था। तो जब हमने उनका ट्रांसवजाइनल स्कैन किया तो हमें करीब फाइव वीक्स के अराउंड प्रेगनेंसी का जेस्टेशनल सैक उसमें दिखाई दे रहा था। तो इस तरीके से करीब 10-12 दिन बाद पेशेंट की प्रेगनेंसी यूट्रस में कंफर्म हुई और मिसकैरेज, एक्टोपिक की जो संभावना हमें दिखाई दे रही थी वह रूल आउट हो गई और पेशेंट को कंफर्म रूप से यूट्रस में प्रेगनेंसी दिखाई देने के बाद दोबारा से किट दी और उसके बाद उनका जो है अबॉर्शन कंप्लीट हुआ और हमें किसी भी प्रकार की कोई डीएनसी करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो दोस्तों, मैं आप सभी को ये बताना चाहती हूँ कि अगर आपने कंसीव कर लिया है और आपको अपनी प्रेगनेंसी को ग्रो करना है या फिर अबॉर्ट करना है तो सबसे पहले आप अपनी प्रेगनेंसी का जो स्टेटस है उसे कंफर्म कर लें। और प्रेगनेंसी का स्टेटस कंफर्म करने के लिए तीन तरीके के टेस्ट होते हैं। पहला होता है यूरिन pregnancy test, जो आप घर पे कर सकते हैं किट लाकर। दूसरा होता है ब्लड टेस्ट, जिसे हम सीरम बीटा एचसीजी टेस्ट कहते हैं, जो कि पैथोलॉजी में जाकर होता है। और तीसरा होता है ultrasound टेस्ट। Ultrasound में ट्रांसवजाइनल sonography जो होती है उससे प्रेगनेंसी की डायग्नोसिस जल्दी बनती है, और जो एब्डोमिनल ultrasound होता है जो कि पेट से किया जाता है उसकी डायग्नोसिस थोड़ा सा लेट बनती है। तो जब हम कंफ्यूज होते हैं प्रेगनेंसी की डायग्नोसिस बनाने में, तब हम इन तीनों टेस्ट का सहारा लेते हैं और उसके बाद ही पेशेंट को कोई इंफॉर्मेशन देते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी का क्या स्टेटस है। सो फ्रेंड्स, अपने डॉक्टर के सुपरविजन में रहिए, चाहे आपको अबॉर्शन कराना हो या आपको प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करना है, और पता करिए डॉक्टर के साथ रहकर कि आपकी प्रेगनेंसी नॉर्मल है या एबनॉर्मल है या इसका मिसकैरेज हो गया है और कहीं एक्टोपिक प्रेगनेंसी तो नहीं है, क्योंकि एक्टोपिक प्रेगनेंसी एक खतरनाक कंडीशन होती है। उसमें शरीर में नस फटने से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग के चांस होते हैं और आपको ऑपरेटिव प्रोसीजर की ज़रूरत पड़ सकती है। इसलिए अपने डॉक्टर के सुपरविजन में रहिए और स्वस्थ रहिए। Thank you friends.